किसान अंदोलन के चलते पंजाब जाने वाली ट्रेनों को रद किया हुआ है इसमें कई पार्शल स्पेशल ट्रेने भी शामिल हैं ट्रेनों का संचालन बंद होने से पंजाब जम्मू कश्मीर शिमला के लिए कोई भी डाख नहीं जा पा रही थी लेकिन अब अमबला डाक विभाग निन्य जी गाडियों का संचालन शुरू किया है जिसमें 10 गाडियों का संचालन विभिन रूटों पर किया जा रहा है जो कि समय समय से अमबला रेल्वे स्टेशन के आर उमस से डॉक लेकर आ जा रही है मेर नाम वीजय कुमार भटनागर ऐसे हम बाला आरमेस वही तो ये किसान रेली के कारण ये गाड़ियां बंध हैं इसलिए हम अपनी उससे प्राइवेट ट्रकों से डाग भेजी जा रही है पंजाब जम्मु किश्मीर और पठानकोट वगरा ये सब मेल मोटरों के थरू जा परण किसी को परिशानी नहों डाग हमारी यहां डीटेल नहों और दिल्ली के लिए भी मेल मोटर लगाई गई है दिली भी जा रही है और कम से कम हजार डेड़ जार के करीब बैद जारे यहां दिन में इस में दिन में चार्टर के हैं जो अप डाउन कर रहे हैं दो इदर क कि कोई वैसी डाग डिटेन नहीं हो रही है या सब डिटेन जा रही है अब हमने इसके लिए पूरा आरेजमेंट करा हुआ है अभी हमने क्या जैसे दिल्ली से हमारी दिली तू शीमला एक मेल मोटर चलती है उसमें हम अपने पूरी डाग जो की शीमला की चंडीगड की और इदर की सारी डाग हम इसके तुरू बेजते हैं और इसके अलावा एक और जो हमारा आर्टियन जो रूट चलता है जिसमें टक वगारा जो डाक आती है वो चलता है दिली से लेके जम्मू तक अब उसमें पंजाब की सारी डाग पंजाब की लुद्याना जलंदर अमरिसर तकरीबन 400 बैग हमारे इस गाड़ी में जाते हैं और जो शिमला वाली गाड़ी है उसमें भी हम यहां से 200-200 बैग उसमें जा रहे हैं यानि हर्याने से पूरी बैग हम मेल पूरी डे-वाई-डे डेली क्लियर कर रहे हैं कोई आज की लेटे में हमारे पास कोई ऐसी डाक न पर चलता है फ्रेंटेर मेल वो जो कि आके अंबाला में खतम हो जाता है क्योंकि वो पिंसांव अंदोलोन के कार आगे नहीं जा पारा पंजाब में वैसे अमरी सर तक है पर इसको हम क्या करते हैं कि समय जो मेल है आगे जाने वाली इसमें भी हम यहां से अंबाला कोई भी पैंडिंग नहीं है कोई अश्ट rhymes फ़ुगारा है हमने इसके लिए अपने इस तर पर भी उसमें काम करक्था जैसे चंडीगर पास जो चंडीगर की मेह इसे के साथ ही एक शिमला से एक अम्बाले के लिए भी आटेन आता है जो अलग से चलावा है उसमें भी सारी डाक शिमला और उसकी क्लियर हो जाती है ताज़ा अपडेट्स वह बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अध्प्रकाश टीवी और बेल आइकन दबाना न भूलें